चित्तोडगर की कपासन में लॉक्डाउन के चलते एक भील परिवार जंगलों में फस्किया और से रात भी जंगलों में गुजारनी पड़ी कई बार प्रशासन से गुहार के बाद भी पिडित परिवार को कोई राहत नहीं मिली बाद में बूंदी जिला कॉंग्रेस कमीटी के उपाध हक्ष शर्मेश शर्मा के हस्तप शेक्ष से मामला CMO तक पहुँचा CMO के दखल के बाद अब पूरा प्रशासनिक अमला पिडित परिवार की तिमारदारी करने में जुटा है और परिवार को बूंदी तक पहुचा दिया गया है जानकारी के अनुसार बूंदी के विबनवा रोड भीलो का बरडा निवासी कजोड भील अपनी पतनी संत्रा और तेस वर्शिय बेटी लाटकवर के साथ लॉकडाउन के चलते कपासन के जंगलों में फसक गया पूर्वपार शवर्राम सिंग बंजारा के दखल की बाद जिलक कॉंग्रेस उपाधक्ष चरमेश शर्मा ने घटना की जानकारी CMO तक पहुचाई फिलहाल पीड भील परिवार को घर तक छोड़ दिया गया है और चिकित्सा विभाग के और से उनकी स्क्रीनिंग भी करवाई गई है